cheese का पैकेट लाई थी मैं, एक दो recipes बनानी थी तो पता नहीं क्या हुआ, इसको फूल गया। मैंने इसको अभी फ्रीज़ करना था, लेकिन मैंने कहा अभी कौन सा मैंने इसको खोला है, तो नीचे फ्रिज में ही रखा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. और cheese को इस बार मैंने सोचा था कि क्योंकि हम cheese लाते हैं तो फिर सारी यूज़ नहीं होती, बाकी की हम रख देते हैं फ्रिज में या freezer में, लेकिन उसका बेड़ा गर्क हो जाता है। और ख़ैर एक एक और चीज़ का एक्सपीरियंस <laughs> मुझे इस दफ़ा हुआ कि वो नीचे रखने से ना पैकेट फूल गया। हालांकि मैंने इसको खोल के तो फिर इसको फ्रीज़ करना था, लेकिन मुझे लगा कि अभी मैंने कौन सा इसको ओपन किया, तो I was surprised कि वो बिल्कुल मोटू हो गया पैकेट, जिसकी वजह से मुझे टेंशन बढ़ गई। <laughs> और मुझे ये वीडियो जो एक दो दिन बाद बननी थी जल्दी बनानी पड़ी, क्योंकि मुझे देखना था कि क्या हो गया cheese मेरी नीचे बड़ी बड़ी ख़राब होगी इस बार। अच्छा, उसके बाद मैंने <clears throat> क्या किया कि cheese को मैंने खोला, खैर, लेकिन शुक्र है अल्लाह का ठीक थी वो, थोड़ा बहुत उसमें पानी उसने छोड़ा हुआ था, लेकिन जायके वाइज और वैसे वो ठीक थी, शुक्र है अल्लाह का। अच्छा, उसको फिर मैंने ग्रेट किया, ये देख रहे हैं आप, ठीक है, बिल्ली कट से उसको ग्रेट कर लिया और उसके बाद उसको मैंने पोर्शंस में डिवाइड कर लिया। अगर ऑलरेडी आपको पता है कौन सी रेसिपी बनानी है उसमें कितनी डलेगी cheese, या फिर आप अंदाजे से एक दो पैकेट उसके बना लें। और इसको फिर मैंने <clears throat> फोर पार्ट्स में कर लिया, एक ज़्यादा, एक में थोड़ी सी ज़्यादा कर ली, एक में थोड़ी सी कम कर लिया। चलो जिसमें थोड़ी कम डलनी होगी फिर वो वाला पैकेट निकाल लेंगे। ये Mozzarella cheese है और इंशाल्लाह घर पे भी करूँगी ट्राई, एक दो बार मैंने की है पर ख़राब हुई है, लेकिन अब फिर मैंने एक और तरीका देखा हुआ है, देख छोड़ी है वीडियो, अब देखें उससे बनती है कि नहीं इंशाल्लाह। और अच्छा, उसके बाद हमने ये क्लिंग फॉइल मैंने ली है और इसको उसमें अच्छे से हम लपेट देंगे और फिर उसको रख देंगे, ये देखें, ठीक है। और ये आ, हाँ, इस तरह से ना अच्छे से आपने उसको सील कर दिया, यानी कि चार पैकेट्स मैंने बना लिए हैं cheese के, क्योंकि इंशाल्लाह उसी में ही काम हो जाएगा। अब रमज़ान आ रहा है तो ज़ाहिर है उसकी रेसिपियाँ <laughs> बनानी है, तो इसलिए मुझे। और ये कितनी 200 ग्राम cheese थी और उसके मैंने चार पैकेट्स बना लिए हैं खुद ही अंदाजे से। अगर आपके पास वेट स्केल हो तो आप बिल्कुल स्पेसिफिक भी रख सकते हैं। अब इसको टिका देंगे freezer में, और जब आपको कोई चीज़ बनानी है तो आपने ऊपर freezer से निकाल के नीचे फ्रिज में रख लेनी है कोई तीन चार घंटे पहले, और उसके बाद आप इसको यूज़ करेंगे तो ये बिल्कुल ज़बरदस्त रहेगी। वरना पहले मैं उसको वैसे ही ऊपर freezer में रख देती थी और वो बेड़ा गर्क हो जाता था उस चीज़ का, <laughs> वो ख़राब हो जाती थी और नीचे फ्रिज में तो वो ठीक नहीं रहती। तो ये बड़ा ज़बरदस्त तरीका इस बार रहा और ये मैंने सर्च किया था, उससे मुझे आइडिया मैंने लिया कि अच्छा इस तरह करके रखी जा सकती है, और मैंने ट्राई किया और मैं इससे recipes बना भी चुकी हूँ दो, जो इंशाल्लाह अपलोड हो जाएंगी इसी वीक में। पोटैटो cheese स्टिक्स बनाई मैंने और पिज़्ज़ा पराठा बनाया और बड़ी ज़बरदस्त रही। इसी तरह से मैंने निकाल के नीचे फ्रिज में रख दी और फिर उसको यूज़ कर लिया। तो टेस्ट भी अच्छा रहा और उसका रिज़ल्ट भी अच्छा आया। तो इसलिए ये बेस्ट तरीका है कि जब चीज़ ले आएँ तो जितनी यूज़ हो जाए उतनी कर लें, और जो बच जाए ना, बची हुई चीज़ को आप ग्रेट कर लें या स्लाइस कर लें, जो भी कर लें, फिर उसको क्लिंग रैप में लपेट के तो फ्रीज़र में रखनी है आपने। ये पी तो खैर ये था ज़बरदस्त सा तरीका जिसकी वजह से इस बार मेरी चीज़ ज़ाया होने से बच गई है, और बड़ा ही ज़बरदस्त तरीका रहा जो मैंने आपके साथ शेयर भी कर लिया है। इसी तरह की और प्रैक्टिकल टिप्स, आज़मूदा चीज़ें जानने के लिए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें, लाइक करें इस वीडियो को, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कौन सी ऐसी रेसिपी है जिसमें आपको चीज़ ज़रूर डालनी होती है, क्योंकि नॉर्मली हमारे घरों में हांडियाँ जो पकती हैं उनमें नहीं हम डालते, स्पेशली हमें अरेंज करनी पड़ती है। तो इसलिए कमेंट करके ज़रूर मुझे बताएं। चलें जी, कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़।